आया भारत में सोना पचास हजार के करीब पहुँची भारत में सोने की कीमत। महँगाई सोने की जगह डॉलर को सपोर्ट कर रही है।
पर आज को ऑल टाइम हाई के बाद सर्राफा बाजार में गिरावट
वाला है। और अगर आप सोना खरीदना चाहते हैं तो क्या आपको सोना इस भाव पर खरीद लेना चाहिए या और दाम घटने का इंतजार करना चाहिए?
तो अगर आप भी सोना या चांदी में निवेश करने के लिए सोच रहे हैं तो ये खबर आपके लिए जरूरी है। सोने और।
सोने और चांदी की कीमतों को लेकर बड़ी खबर आ चुकी है। अगर आप भी सोने और चांदी की खरीदारी करने वाले हो या सोने में निवेश करना चाहते हो तो यहाँ पर आपके लिए काफ़ी बड़ी खबर आ चुकी है। खबर यह है कि सोना हुआ सस्ता, चांदी की कीमतों में भी गिरावट। जी हाँ, सोने और चांदी की कीमतों में गिरावट देखने को मिली है। सोने के भाव में अचानक से भारी गिरावट देखने को मिली है। बाजार के कारोबारियों का मानना है कि आने वाले महीनों में सोने में और गिरावट आ सकती है। इसी के साथ में जानेंगे कि Diwali तक सोने का भाव क्या होगा, Diwali तक सोना कितना सस्ता होगा। अगर आप भी सोने और चांदी की खरीदारी करने वाले हो तो पहले इस वीडियो को जरूर देख ले। सबसे पहले तो ये जानते हैं कि आखिर सोने और चांदी की कीमतों में गिरावट क्यों आई। तो इसको लेकर यहाँ पर खबर के फेडरल रिजर्व का एक फैसला, भारत में सोना चांदी हुआ धड़ाम। जी हाँ, सोने और चांदी की खरीदारी करने वालों के लिए काफी अच्छी खबर आ चुकी है। दरअसल हाल ही में अमेरिका की केंद्र बैंक यानी कि फेडरल रिजर्व के बयान का असर सोने और चांदी की कीमतों पर पड़ा है। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में सोने और चांदी की कीमतों में भारी बदलाव देखने को मिला है। अमेरिका की केंद्र बैंक यानी कि फेडरल रिजर्व ने साफ तौर पर कहा है कि अभी महँगाई का डर बना हुआ है। जब तक महँगाई दर दो फीसदी तक के नीचे नहीं आ जाती तब तक फेड की पॉलिसी जारी रहेगी। जरूरत पड़ने पर इंटरेस्ट रेट में बढ़ोतरी भी की जा सकती है। और इसी बयान से अंतर्राष्ट्रीय बाजार में सोने और चांदी की कीमतों में गिरावट देखने को मिली। सोने का भाव पंद्रह डॉलर तक गिर गया और इसका सीधा असर भारतीय सराफा बाजार पर देखने को मिला है। भारत में सोना सस्ता हुआ है और कारोबारियों का मानना है कि अभी और सोने और चांदी की कीमतों में गिरावट आ सकती है। वहीं आपको बता दें कि सोने और चांदी की कीमतों में गिरावट जारी है। सोने का भाव पाँच महीने के निचले स्तर पर पहुँच चुका है, यानी कि पाँच महीनों में सबसे सस्ता सोना मिल रहा है। अभी अगर आप सोना खरीदते हो तो आपको काफी अच्छा फायदा हो सकता है। बाजार के कारोबारियों का मानना है कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में डॉलर में तेजी जारी है और बॉन्ड यील्ड भी तेजी से आगे बढ़ रहा है। अगर बॉन्ड यील्ड और डॉलर में तेजी जारी रहती है तो सोने की कीमतों में और गिरावट आ सकती है। सोने का भाव काफी सस्ता हो सकता है। हालाँकि भारतीय सराफा बाजार में Diwali के समय सोने की मांग ज्यादा रह सकती है, इससे सोने की कीमतों में ज्यादा गिरावट नहीं देखने को मिलेगी। सोने की कीमतों में ज्यादा तेजी आने की उम्मीद बहुत ही कम है। अगर आप भी चाहते हो कि भारत में सोना सस्ता होना चाहिए, सोने की कीमतों में गिरावट आनी चाहिए, तो नीचे कमेंट करके जरूर बताएँ।